नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार सोनी, आप सबको बहुत बहुत जोहार। आज हम लोग दू डायर जिरहुल फूल का दूसरा जो एक तरह से फूल एकांकी है, एक नाटक है, है ना, उसको लेकर के चल रहे हैं। पिछली कक्षाओं में हम लोगों ने मुहावरे, लोकोक्तियाँ और खोरठा भाषा के जो दू डायर जिरहुल फूल है उसकी एक कहानी हम लोग पढ़ा चुके थे, भीमा नामक कहानी पढ़ा चुके थे। और निश्चित तौर पर अगर आप इस चैनल से तैयारी करते हैं तो झारखंड का क्लासेस जा रहा है ऑन बोर्ड, आपको लगेगा क्लास में आप पढ़ रहे हैं, उसके प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। इसके अलावा सेट प्रैक्टिस झारखंड का जा रहा है, उत्पाद सिपाही, jssc, सीजीएल का, झारखंड पुलिस का, वो सेट प्रैक्टिस आप करें, सभी के लिंक दिए हुए हैं डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा आपके खोरठा के क्लासेस रेगुलर जा रहे हैं, आप इन खोरठा के क्लासेस को रेगुलर करें दोस्तों, ठीक है। तो आइए आज जो हम लेकर के चल रहे हैं, ठीक है, आप अंत तक देखें और बहुत बेहतर तरीके से देखें। आपके पास बुक वगैरह आप निकाल लें, लाइन बाई लाइन हिंदी करके मैं बता दूंगा और बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से इसको पढ़ेंगे बहुत बढ़िया से। आज जो हम लोग चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों, वो चैप्टर है, नाम है फूल। चैप्टर का नाम क्या है? फूल। और ये एक प्रकार से एकांकी है। बेसिकली देखिए, एकांकी किसको कहते हैं? एकांकी एक प्रकार का नाटक होता है। उस नाटक के कुछ दृश्य को उठा करके, नाटक तो बहुत लंबा होता है लेकिन उसके कुछ दृश्य को उठा करके हम लोग रख देते हैं तो एकांकी कहलाता है वो, ठीक है। तो आइए फूल नाटक में, और बेसिकली फूल का अर्थ यहाँ पर फूल नहीं होगा, फ्लावर नहीं होगा, फूल का अर्थ होगा दोस्तों सहिया। आप समझते होंगे अगर झारखंड से संबंधित होंगे तो फूल का अर्थ सहिया, दोस्त, मित्र, हित, ये सारे चीज़ हो जाएंगे फूल का अर्थ, आप ध्यान में सकिए, ठीक है। आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सोहराय के, सोहराय बोल रहे हैं, फूल के कैरेक्टर कौन कौन से हैं, क्योंकि कैरेक्टर से ही प्रश्न पूछे जाते हैं और वो प्रश्न पूछे जाते हैं जो आपको पसीना तक छोड़ा देगा दोस्तों। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप deepakgsacademy परिवार से जुड़े हुए हैं, इसलिए आप ढंग से पढ़ें। कोई किसी भी प्रकार का कोई पेड कोर्सेस नहीं होता है यहाँ, आप लगातार पढ़ें, बस आपके समर्थन की अपेक्षा रहती है कि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेहतर लगे तो अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। तो आइए <clears throat> कैरेक्टर पहले जानते हैं। तो इसमें कैरेक्टर एक मिलेगा आपको सोहराय का। किसका कैरेक्टर मिलेगा? सोहराय का। सोहराय कौन है दोस्तों? एक फार्मर होता है, किसान होता है, जो इस कहानी का, इस एकांकी का बेसिकली मुख्य पात्र है। उसके बाद सुमति मिलेगी आपको। सुमति सोहराय की पत्नी है। सुमति कौन है? सोहराय की पत्नी। आप अच्छा से याद रखें इन कैरेक्टर्स को। उसके बाद बूचा मिलेगा आपको। बूचा गांव का एक अमीर आदमी है जो सोहराय के ज़मीन को लेना चाहता है। याद रखिएगा, बूचा गांव का एक अमीर आदमी है जो सोहराय के किसको लेना चाहता है? ज़मीन को लेना चाहता है। उसके बाद आपको मिलेगा सुरु का, सुरु का चर्चा मिलेगा।
सुरु सोहराय का बेटा है। किसका बेटा है? सुरु सोहराय का बेटा है दोस्तों। उसके बाद सुगना का चर्चा मिलेगा। सुगना एक किसान है जो सोहराय का मित्र बनेगा, सोहराय का फूल बनेगा, ठीक है। उसके बाद सुगिया का चर्चा मिलेगा। सुगिया सुगना की वाइफ है, सुगना की पत्नी है, आप ध्यान में रखिएगा इन बातों को, ठीक है। ये कुछ कैरेक्टर्स हैं, छह कैरेक्टर्स हैं जो आपको इस एकांकी में देखने के लिए मिलेंगे। अब आइए थोड़ा सा हम चर्चा कर ले दोस्तों कि इस कहानी का सारांश क्या है, उसके बाद हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। देखिए होता क्या है बेसिकली कि बरसात का मानसून का समय रहता है, धान का फसल लगाना रहता है, मोरी वगैरह हो जाता है। अब उसी समय सोहराय का एक बैल जो होता है वो मर जाता है। अब सोहराय का एक बैल मर जाता है तो इसी बात का फ़ायदा उठा करके, संक्षेप में बता रहे हैं, इसी बात का फ़ायदा उठा करके बूचा जो होता है सोहराय के कुछ ज़मीन को क्या करना चाहता है, खरीदना चाहता है। और ठीक उसी ज़मीन को खरीदना चाहता है जिसमें धान का खेती हो रहा है, बूचा खरीदना चाहता है। अमीर आदमी बड़ा ही क्रूर व्यक्ति, बड़ा ही ख़त्म व्यक्ति होता है ये दोस्तों, ठीक है। उसके बाद सोहराय की पत्नी सुमति बड़ी अच्छे दिमाग की होती है। सुमति जो होती है सोहराय को समझाती है कि आप बेचिए मत, है ना। बेसिकली बेचना क्यों चाहता है तो समझ लीजिए, उस सावन के समय में ही एक बैल जो होता है वो सोहराय का क्या हो जाता है, मर जाता है। और एक बैल के मर जाने के कारण वो हल तो जोत नहीं सकता एक बैल से, इसीलिए आप समझिएगा इस बात को, है ना। तो बूचा इसको लालच देता है कि हम तुम्हारा बैल अभी खरीद देते हैं और जब धान का फसल तुम काट लेगा एक बार, उसके बाद हमको ज़मीन बेच देना, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो एक ही बैल इसके पास रहता है। अब इन लोग दुविधा में पड़ जाता है, कैसे करे, क्या करे, नहीं करे। तो देखिए सुगी सुगिया जो सुगिया होती है वो सुमति की क्या होती है, सहेली होती है, है ना। किसकी सहेली होती है, सुमति की सहेली होती है। और सुगिया भी बोलती है कि मेरा भी एक बैल मर गया, हम लोग भी कैसे करेंगे। तो इसी में आता है कि गरीब आदमी ही गरीब आदमी के काम आएगा। और सुगना और सोहराय दोनों फूल बन जाते हैं, मित्र बन जाते हैं। और उसके बाद अपना क्या करते हैं, दोनों एक एक बैल ला करके और साझा पर अपने अपने ज़मीन को जोतते हैं और फसल को उगाते हैं। बूचा को देखता ही देखता रह जाता है, सोहराय अपना ज़मीन बूचा को नहीं बेचता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कुछ मुख्य सारांश थे। उसके बाद अभी हम लोग कहानी में जानेंगे दोस्तों। इसके जो लेखक हैं दोस्तों, बेसिकली आइए लेखक के बारे में जानते हैं। इसके लेखक जो हैं वो शांति भारत हैं। कौन है? शांति भारत। इनका उपनाम जो है खोरठा में भारत है। इनका जन्म 6 अप्रैल 1965 को हुआ। जन्म कब हुआ? 6 अप्रैल 1965 को। कहाँ पर जन्म हुआ दोस्तों? बोकारो जिला का चौफांद गांव में। कहाँ पर? बोकारो जिला का चौफांद गांव में। माँ का नाम, इनके मायक का नाम क्या था? रतनी देवी। इनके बापे का नाम क्या था? कुंजू महतो। शिक्षा की अगर बात करें तो BA, MBA Vinayak mission university Tamil Nadu से इन्होंने किया था। पेशा बोकारो इस्पात कारखाना सुरक्षा निदेशक पद पर रहे थे, सुरक्षा निरीक्षक पद पर रहे थे बेसिकली, है ना। इनके कुछ और कृतियाँ, इनके कुछ और लेखन है।
कुछ और लेखन है, लौतन डहर कविता है ये, बेलंदरी लोकगीत संग्रह है ये। आप याद रखें, ये सब प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे। बरवा डाक, अखाय बोर संस्मरण है ये। एकर संगे संगे ई कई गो किताब एक संज्ञा संपादन करल है, यानी इसके साथ साथ इन्होंने कई किताबों का क्या किया, संपादन भी किया दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं एकांकी के तरफ, फूल एकांकी के तरफ। तो देखिए <clears throat> पहला दृश्य में क्या दिखाया गया है, दृश्य एक है ना। पहला दृश्य में क्या दिखाया गया है, देखिए कहता है कि मुँहे हाथे ले लेके, आप अच्छा से लाइन बाय लाइन पढ़ते जाइएगा, मैं समझाते जाऊंगा। मुँहे हाथे लेके सोहराय गाछ तरे मंझान बैसल है बूचा सिंह आवा है। पहला दृश्य में दिखाया जाता है दोस्तों, है ना। पहला दृश्य में दिखाया जाता है कि मुँहे हाथे लेके, है ना, मुँहे हाथे लेके सोहराय गाछ तरे मंझान बैसल है बूचा सिंह आवा है। यानी कि मुंह पर हाथ रख के सोहराय जो है वो गाछ के नीचे बैठा हुआ है उदास। मंझान का अर्थ होता है दोस्तों उदास, बैसल का मतलब बैठा हुआ है और बूचा सिंह आता है। बूचा कहता है, किससे कहेगा, सोहराय से कहेगा दोस्तों कि सोहराय ए सोहराय तोरा खोजते खोजते थाक गेलो, घरे कहलथुन पोखर बाटे गेल हो। यानी कि बूचा सिंह कहता है कि सोहराय ए सोहराय तुमको खोजते खोजते हम थक गए, घरे कहलथुन कि पोखर बटे गेल हो। यानी कि घर में पूछे तो तुमके बारे में बोला कि वो पोखर के तरफ गए हुए हैं, तालाब के तरफ गए हुए हैं। और तो हियाँ बैसल है, यानी कि और तो यहाँ बैसा है, यानी कि यहाँ पर तुम बैठा हुआ है, है ना। निकास लेके यानी कि सांस लेके बड़ी दुख भेल सुन के जो तो रंगिया गरुआ मोर गेलो, है ना। ये कहता है कि बहुत दुख हुआ सुन के, बूचा सिंह कहता है सोहराय को कि बहुत दुख हुआ सुन के कि तुम्हारा जो रंगिया गरुआ था, यानी कि रंगुआ जो बैल था, है ना, वो मर गया, ठीक है। सोहराय नजी के बैस के, यानी सोहराय के नज़दीक बैठ के बूचा सिंह कहता है फिक्रे रात भर सुते ना पारलो। यानी कि बताइए सोहराय का <clears throat> बैल मरा है <clears throat> और ये बोल रहा है कि फिक्र से रात भर हम सोने नहीं पाए। तो सोहराय इसी बात पर बोलता है की करबे बूचा दा, सावन मासे गरु मोरले चासा के की हाल हवे सेटा तो बुझबे का रहा। देखिए यहाँ पर दो शब्दों का अर्थ जानना होगा आपको, ठीक है। चासा का मतलब होता है दोस्तों किसान, ठीक है। चासा का मतलब क्या होता है, किसान। चासा का मतलब चशनी नहीं समझ लीजिएगा, चासा का मतलब किसान होता है। तो वही सोहराय बोल रहा है कि की करबे बुचा दा, सावन मासे गरु मोरले चासा के की हाल हवे सेटा तो बुझबे करा है। यानी कि सावन के माह में किसी का बैल अगर मर जाए जो हर जोतता था, है ना, तो उसका क्या हाल होता है आप जानते ही हैं। बिहन बोड़ भैल गेल, यानी कि बिहन क्या हो गया, बड़ा हो गया। बुझाए घरे के कोनो लोग सिराय गेल, है ना, कि लगता है कि घर का कोई लोग मर गया है, ऐसा लगता है जैसे बैल मरा है, ठीक है। तीन काठक धाने बिहीन कैसे जे रोपा बुझे ना पारो, यानी कि तीन कट्ठा का धान का बिहीन हम कैसे रोपेंगे अकेले, कैसे कादो उदो करेंगे, है ना, हम बूझे नहीं पा रहा हो, यानी कि मैं बूझने नहीं पा रहा हूँ, मैं समझने नहीं पा रहा हूँ बुचादा।
खेते पानी लाग गेल धान नाई रोपैले गिदर बुतरू कैसे पोसब, है ना। खेत में पानी लग गया, खेत में पानी भर गया है, अगर धान नहीं रोपे तो गीदर का मतलब मैंने पिछले क्लास में भी समझाया था दोस्तों भीमा में कि गीदर बुतरू, गीदर बुतरू का मतलब होता है बाल बच्चा, है ना, कि बाल बच्चा के कैसे पोसब, कैसे पास पालूंगा मैं अगर धान नहीं लगाऊंगा तो, ठीक है। बूचा फिर कहता है दोस्तों, फिकिर कीले करे है सोहराय, हित भीतर कधिया काम आवे और कई दिन तनी थाम, खेते मयूर दियाइल है कादा भेली हमर हार, गरू लेके खेतवे रोप ली है, है ना। तो बूचा कहता है कि फिक्र कौन बात का करते हो सोहराय, हित मित्र कधिया काम आवे, यानी कि दोस्त यार कब काम आता है, है ना। और कई दिन तनी थाम, है ना, कि और कुछ दिन थोड़ा सा रुको, है ना, मेरा खेत रोपा जाएगा, यानी खेते मयूर दियाइल है, है ना, कि खेत में मेरा जो होता है बिहन, है ना, जो आटी होता है वो दिया हुआ है, मेरा हो जाएगा, उसके बाद मेरा गरू हर ले करके और तुम क्या कर लेना, खेत रोप लेना, ठीक है। तब सोहराय इसी बात पर बोलता है, मेंतुक, ध्यान से सुनिएगा, सोहराय इसी बात पर बोलता है, मेंतुक एते चाड़े काचा कौड़ी व्यवस्था कैसे हतै बुचादा, है ना। सोहराय बोलता है कि लेकिन, मेंतुक का अर्थ होता है दोस्तों लेकिन, एते चाड़े काचा, चाड़े का मतलब होता है, ध्यान से सुनिएगा, जल्दी, चाड़े का मतलब क्या होता है, जल्दी, व्यग्रता से। चाड़े काचा कौड़ी की व्यवस्था कैसे हतै बुचादा, यानी कि इतना जल्दी कच्चा कौड़ी यानी पैसा का व्यवस्था कैसे होते बुचादा, है ना। तो है तो जानबे करा है हमारा हाल, यानी कि आप तो मेरा हाल जान ही रहे हैं कि हम कितना गरीब हैं। बूचा फिर बोलता है, तोर यह बात गुला हमारा बेस नाय नाय बुझाओ, यानी कि तुम्हारा यही बात हमको अच्छा नहीं लगता है। जैसे कैसे किसी को मीठा मीठा बोल करके फंसाना हो तो यही सब बात बोले जाते हैं दोस्तों, आप ध्यान में रखिएगा। तो यह बात गुला हमारा बेस ना बुझाओ, यानी तुम्हारा यही बात हमको क्या नहीं लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तोर बापे के भोजे बारी हेठे केतवात जते दाम हमें देल हलियो उतना गोटे गांव के देतल देतलो, है ना। कहने का अर्थ है कि तुम्हारा बाप के भोज के समय जो सामने का खेत है उसका जितना दाम हम दिए उतना दाम कोई गांव का वाला देता, बोलो। तो सोहराय बोलता है फिर सो तो लाए मैं तो गरु किने पैसा कहाँ से अतै। सोहराय बोलता है सो तो है बुचादा, लेकिन गरु किनने के लिए, है ना, बैल किनने के लिए पैसा कहाँ से आएगा। तो बूचा बोलता है दोस्तों, बूचा बोलता है देखिएगा, देख सोहराय जेरम तो गुष्टी भयाद आपुस परेक लाई लाइठ नाई रहिए, सही रकम हमरो स्वभाव है, है ना। बोलता है कि देखो सोहराय, जितना तुम्हारा हित नाता आया गया अपना पर परिवार गोतिया नैया का व्यवहार नहीं है तुम्हारे साथ, उससे बढ़िया व्यवहार हमारा है, है ना। आजकल केव ककरो ना है, आजकल किस कोई किसी का नहीं है। एगो तोर घर से हमर पुराना लेन देन है, तोर बाप हमर घरे मुंशी रहलो, से ले तोर खातिर हमरो कुछ सोचे हवे है, है ना।
चूंकि तुम्हारे घर से मेरा कुछ लेन देन है, है ना, तुम्हारा बाप मेरे घर में मुंशी था, मैंने पहले भी बताया दोस्तों, बूचा एक अमीर आदमी था, ठीक है। तुम्हारे बाप जो सोहराय का बाप था वो इनके घर में मुंशी था, इसलिए तुम्हारे लिए सोचना मेरा फर्ज बनता है, ऐसा बूचा कहता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सोहराय बोलता है हमें बूझे ना पारलो बुचादा, ठीक है, हमें बूझे ना पारलो बुचादा, हम समझे नहीं बुचादा, ये बोलता है। तब ये बोलता है तमखुर दे के, तमखुर दे के मतलब वजन दे के, है ना। बात ई है सोहराय जे नौजकवा लोक के बड़े दाय, है ना, यानी कि जिसको जान पहचान रहता है, जिसको बहुत जान पहचान रहता है, है ना, उसको बहुत ज़्यादा चीज़ करना पड़ता है। नौजवा का, का मतलब अमीर आदमी जिसका बहुत ज़्यादा जान पहचान हो, ठीक है। तकर ऊपर तनी पार्टी साटी से जुड़ल हो, और उसके ऊपर थोड़ा सा ऊपर के पार्टी साटी से जुड़े हुए हैं। घरे रात दिन लोके का आना गोना है, घर में रात दिन हमारे लोग आते हैं। ये अपना बड़ाई गिना रहा है, बूचा जो है अपना बड़ाई गिना रहा है कि हम अमीर आदमी हैं तो देखो मेरा क्या क्या है, ठीक है। ककरो भोज ककरो बियाह लागले बूचा सिंह छाड़ा गाँव में और क्यों ना है, है ना। किसी का भोज हो, किसी का ब्याह हो, किसी का शादी हो, तो बूचा सिंह को छोड़ करके गांव का कोई किसी का नहीं है। बूचा सिंह ही सभी गांव वालों को क्या करता है, मदद करता है। तकर ऊपर गिदर बुतरू पढ़ो बाहरे पढ़ो हत, यानी कि उसके ऊपर बाल बच्चा जो है हमारा वो बाहर में पढ़ता है, उस सब के खर्चा कम नखे, से ले हम एगो चिमनी भाटा खोले खोजो और एकर खातिर तोर बोन धारी खेतवा चाहिए, है ना। अब देखिए ये सही बात में आया, बोला कि मेरा बाल बच्चा भी बाहर पढ़ता है इसलिए खर्चा बहुत ज़्यादा है मेरा, इसलिए हम सोचें कि एक चिमनी भट्टा खोलें और इसके लिए तुम्हारा जो है बोन धारिक, बोन धारिक का मतलब जो खेत इसने बनाया था जंगल में, है ना, दोनों मियाँ बीवी मिल के, सोहराय और ये सोहराय और आपका ये सुमति, उस बोन धारिक वन को, यानी बोन धारिक वन को मतलब बोन के तरफ यानी कि जंगल के तरफ जो खेत था उसको ये क्या करना चाह रहा था, खरीदना चाह रहा था। जैसा ही बोला सोहराय ताक है, यानी कि सोहराय क्या करता है, है ना, <clears throat> Sohrai को देखते हुए बोलता है एखन ना है धनवा काटल बाद, यानी कि अभी नहीं, अभी अगर तुम खेत को बना लिया है तो धान उन काट लो, उसके बाद तुम हमको क्या करना, वो खेत दे देना। सोहराय बोलता है फिर बोन धारी खेतवा चमक के डाल के जाहे, है ना, कहता है एकदम चमक के, एकदम आंख उख निकाल के बोलता है बोन धारी खेतवा, है ना, बुचादा ईटा का कहले, है ना, कहने का मतलब बोलता है कि बुचादा ईटा की कहले, यानी कि बुचादा आप ये क्या कर रहे हैं। उटा जे एगो पहरी हलै हमिन दुए बेगत रात दिन माटी काट के ओकरो खेत बनवली, है ना। एक वो टाड़ था, एक परित भूमि था वो, जिसको हमिन दुयो बेकत, हमिन दुयो बेकत यानी सोहराय और सोहराय की पत्नी सुमति, दिन रात माटी काट के ओकरे खेत बनवली। ईटा पहले बछर ओकर में धान रोपब, आर तोहे कहा है खेतवा बेचेले, ईटा की हवे पारे, है ना। कि हम लोग दोनों इतना माटी काट काट के, झोला से माटी ढो ढो के ढो ढो के है ना, और क्या किए, उसको खेत बनाए और इस समय अभी उसमें हम लोग धान रोपेंगे और आप कहते हैं कि खेतवा बेचने के लिए, ये क्या हो पाएगा बूचा दा, है ना। तो बूचा कहता है एखन नाय सोहराय, एखन नाय, ईटा की हमरा शोभा देत, खटल है तो ई बेरिक आबाद तक खाइले, है ना, अगहन मासे दिहे तकरो में आगू गरुआ कीन देबो तकर बाद खेतवा लेबो। यानी कहने का मतलब है, बूचा कहता है कि इस समय नहीं सोहराय, इस समय नहीं, है ना, चूंकि तुम खटा है ये हमको शोभा थोड़ी देता है, खटा है तो इस बार धान रोप लो, अगहन मास में देना, जब धान उन काट लेगा ना तो अगहन मास में देना, अभी हम तुम्हारा बैल खरीद देते हैं, ठीक है। सोहराय बोलता है सोचो ही बोनधारी खेतवा, है ना, है ना, सोचता है और बोलता है बोनधारी खेतवा बुचा दे एकर खातिर हमर घरे पूछे होवे, बिना सुमति के मते हम कुछे नहीं करे पारबो। यानी कि ये बोलता है कि बुचा दा हमको घर में पूछना होगा, बिना सुमति के पूछे यानी कि अपनी पत्नी के पूछे हम कुछ नहीं करे पारबो, कुछ नहीं कर सकते हैं। तो देखो बूचा क्या बोलता है, देखिएगा दोस्तों, है ना, बूचा बोलता है कि सोहराय जनिक पूछे काम करबे, छी छी ईटा जे समाज कदियो ना भेले। सोहराय बूचा बोलता है सोहराय को कि छी छी सोहराय, तुम जनी से पूछ करके और कोई काम करेगा क्या, ये हुआ है समाज में कभी जो तुम करेगा, है ना। सोहराय बोलता है तोहर समाजे नाय हवे पारे, मिंतुक हमर संगे हमर सुमति झोड़ाक झोड़क माट उबल ही, है ना। ये बोलता है बेचारा, देखिए अपनी पत्नी के लिए कितना रिस्पेक्ट रखा ये। ये बोलता है कि आपके समाज में नहीं होता होगा बूचादा, लेकिन हमर संगे यानी मेरे साथ मेरी सुमति जो है झोड़ा के झोड़ा, झोड़ा का मतलब झोला नहीं दोस्तों, झोड़ा का मतलब खचली होता है, है ना, खचिया, झोड़ा के झोड़ा माटी उबल ही यानी कि माटी फेंकी है। गोटे घर करना संभाल के भर कर झंझाइन बतासे खटल ही, है ना, कि सब घर दुआर संभाल के, है ना, और एकदम खट्टर तरीके से झंझाइन तरीके से क्या हुआ है वो खटी है। अपन थकान बिसार के हमर थकान मेटवले गोड़े तेल दे हली। अपना थकान नहीं देख के मेरी सुमति, है ना, मेरा थकान देखती थी और मेरा गोड़ में तेल देती थी यानी तेल लगाती थी। और ओकरो बिना पूछले हम खेतवा कैसे बेच देबै, ईटा हवे नहीं पारे, और उसको बिना बताए हम खेत कैसे बेच देंगे बुचादा, ये हमसे नहीं हो पाएगा, है ना। उसके बाद क्या होता है, बहराई जाहे, यानी कि बहराई जाहे का मतलब क्या होता है, बहराई जाहे का मतलब बूचा जो होगा वो दृश्य से, पहला दृश्य से निकलना चाहेगा। तो बूचा कहता है क्या, ध्यान से सुनिएगा, जाते जाते कहाँ जीबे रे सोहराय, आज तक जे जिनिसेक ऊपर बूचा सिंह के नजर पड़ल है बाप क्रिया लाई के छोड़ल है। अब देखिए ये अपना असली चेहरा में आता है और बोलता है सोहराय को कि कहाँ जाएगा रे सोहराय, आज तक जिसके ऊपर बूचा सिंह का नजर पड़ा है, है ना, बाप का क्रिया बाप का कसम, वो क्या कर रहा है, बूचा सिंह लेके छोड़ा है।
अब दृश्य दो है दोस्तों, दृश्य दो का मतलब है ना, दृश्य दो है यानी कि दूसरा दृश्य, नाटक आप समझ रहे होंगे, वो नाटक ही है बेसिकली, एकांकी नाटक से ही कुछ दृश्य लेकर के और एकांकी लिखा जाता है। ध्यान से समझिएगा। दृश्य दो, सुमति और सुरु आवहत। सुमति और सुरु आवहत, सुरु कहाँ थे, एगो थैली है, है ना। सुमति और सुरु, देखिए सुमति कौन, सोहराय की पत्नी, और सुरु कौन, सोहराय का बेटा, और सुरु के हाथ में एगो थैली है यानी कि एक झोला है। सुरु बोलता है, माय हमरा स्कूल जाके मन नहीं करे है, हमू तोर संगे खेते जीबो तो धान रोपबे और हमें खुखड़ी खोजबो। देखिए सावन का महीना है तो खुखड़ी आप समझते होंगे, खुखड़ी उठता है जंगलों में, पहाड़ों में, खेतों में दोस्तों, है ना। और इनका जो खेत था वो तो जंगल के तरफ ही था। तो सुरु क्या बोलता है कि मैं, मेरा स्कूल जाने का कोई मन नहीं कर रहा है, हम भी आपके साथ खेत चलेंगे, अपनी माँ को बोल रहा है ना, हम भी आपके साथ खेत चलेंगे, आप धान रोपिएगा और हम क्या खोजेंगे, खुखड़ी खोजेंगे। तो सुमति बोलती है अपने बेटे को कि ना बेटा तू स्कूल जाओ, देखी कले बदरी करल हले, कि नहीं बेटा तुम स्कूल जाओ, देखा कि कल बदरी करा था, भींज गेले जर बेजार भय जीतो और काम नागा भय जीतो, है ना। कि यदि भींज गया तुम, बुखार उखार लग गया तो और काम नागा हो जाएगा और एकदम भारी टेंशन हो जाएगा। एखन हाथ खाली है, दवाई बीरो कैसे करबो, जाओ सोना जाओ, सांझे एगो जिनिस कीन देबो, है ना। तो यही कहती है कि अगर भींज उंज जाएगा, ठीक है, बरसात में, तो फिर क्या हो जाएगा, फिर <clears throat> बुखार उखार लग जाएगा, तो अभी हाथ में पैसा भी नहीं है कि तुम्हारा दवाई बीरो हम कर पाएंगे, दवाई ववाई कर पाएंगे। इसलिए बोलता है कि जो सोना जो, है ना, जो सोना जो, इसलिए बोलती है कि जो सोना जो एखन सांझ के जिनिस किन देबो, यानी कि एगो जीन्स तुमको किन देंगे, खरीद देंगे सांझ को, अभी तुम स्कूल जाओ, ठीक है। सुरु जाहे और सोहराय ढुके है मंझान, यानी कि सुरु जाता है और सोहराय फिर आता है, उसी दृश्य में घर में आता है एक तरह से, है ना। मंझान यानी उदास मुंह से घुसता है। सोहराय बोलता है तो एक हल्ले नाय गेले, यानी किसको, सुमति को बोलता है कि तुम अभी तक नहीं गई, मतलब धान रोपने के लिए जाना था इनको, ठीक है। तो सुमति बोलती है जाहो बाबा जाहो, यह तो सुरु स्कूल गेल सुगिया का आसे हो, है ना। ये बोलती है जा रही हूँ बाबा जा रही हूँ, अभी तो सुरु स्कूल गया है, सुगिया के आस में हूँ कि सुगिया कब आए। वो आयल ही जायब, वो आयल ही जाइब, ऊपर कुलिक भैंसुर आयल हतु, भेंट भेलो की कहल तू, है ना। वो बोलता है कि वो तो आइए जाएगी, लेकिन कुलिक का भैंसुर आया था, कुलिक एक लड़की होगी जिसका भैंसुर कौन है, बूचा सिंह, वही बूचा सिंह का बात कर रहा है। भेंट भेलो की कहल तू, क्या कहा उन्होंने, है ना, बूचा सिंह के बारे में क्या कह रहा है कि क्या कहा उन्होंने, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर समझिएगा इस बात को कि क्या है। सोहराय बोलता है आर की का तो बोनधारी खेतवा मांगो हो, कहल एगो गरू कीन देबो खेतवा दे दे, है ना। सोहराय कहता है कि और क्या कहेगा वो, जो हम लोग खेत बनाए हैं जिसमें अभी धान रोप रहे हैं जंगल वाला खेत में, है ना, उसको मांग रहा था और बोल रहा था कि एगो गरू किन देबो, एगो बैल किन देबो और खेतवा दे दे। सुमति बोलती है कि हाय बाबा ईटा की कथा, है ना। सुमति बोलती है हाय बाबा ईटा की कथा, कते साइधे रात दिन माटी काट के एगो खेत बनौलो, एगो गीदर है, दू पौआ धान भेले हजार पीठा होवत, है ना। नजीक आके तोहे की कहला, यानी कि कहती है अपने पति से कि हाय बाबा ये कौन सा कौन सा बात हुआ, है ना। कितने साधे रात दिन मट्टी काट के एगो खेत बनौलो, कितना मेहनत करके रात दिन मट्टी काट के एगो खेत बनाए, एगो गिदर है, एगो बेटा है, दो पौआ धान होगा तो पीठा बनेगा, है ना। और नज़दीक आके और कहती है अपने पति को कि तोहे की कहलक, यानी कि आपने क्या कहा उसको। सोहराय बोला सहे खातिर तो तोरा से पूछियो, तोरा बिन पूछले हाने की कहबे, है ना। कहता है कि सेहे खातिर तो तोरा से पूछियो, तोरा पूछले हमें की कहबे। सुमति बोलती है कि तोहे की बोका लागे, माय बापे के भोजे तो दूगो खेत गुचावले, अबरी बोने खेतवा ऊपर नजर है उनकर। यानी कि कहती है अपने पति को तो तुम क्या बेवकूफ़ हो कि माँ बाप के भोज के लिए तुमने दो गो खेत को क्या कर दिया, बेच दिया। अबरी बोने खेतवा ऊपर नजर है उनकर, अबरी बूचा सिंह का नज़र हमारे बन के खेत के ऊपर है क्या, है ना। बरदा मोर गेले तो की हमनियो मोर जाए, यानी कि बैल मर गया तो क्या हमनी भी मर जाएंगे, हम लोग भी मर जाएंगे। हम इन दुइयो जने ई बछर कोनो रकम चास करब तब खेतवा नाय देबै, है ना। कहती है कि हम लोग दोनों मिल के मेहनत करेंगे और किसी प्रकार से इस समय क्या कर लेंगे, चास कर लेंगे, खेती कर लेंगे। दोस्तों वही चास का मतलब देखिए, चास का मतलब खेती और चासा का मतलब किसान। तब खेतवा नाय देबै, लेकिन खेतवा नाय देंगे। हमें कुरई करब, कुरई का मतलब हम मजदूरी करब, ककरो गरू लेके काम करब तब खेतवा नाय देब। मैं मजदूरी कर लूँगी, किसी का गरू लेके काम कर लूँगी, किसी का बैल से मांग के काम कर लूँगी, लेकिन खेत नहीं दूंगी। एगो साधे के गीदर है, एगो तो अपना बेटा ही है, ओकर खातिर की रख देबै, तो ही मना कर दे है ना। उन्होंने कहा, सु-, सुमति ने कहा कि एक ही गो अपना बेटा है, क्या उसके लिए कुछ नहीं रख दें, आप सीधा सीधे उसको क्या कर दीजिए, मना कर दीजिए। सोहराय फिर बोलता है मैं तो गरु बिन चास कैसे हते। सोहराय बोलता है कि लेकिन गरु के बिना चास कैसे होगा, यानी कि जानवर के बिना खेती कैसे होगा। सुमति फिर बोलती है तोहे फिक्र ना करा, हमें ककरो ठिन कुरेक धान बा पैसा नाय लेके कई दिन हार गरु मांग लेबै और ये बछर चास करबै। आप फिक्र नहीं कीजिए, हम किसी के सामने क्या कर लेंगे, मजदूरी उजदूरी करके चाहे तो पैसा या तो गरु और हर मांग लेंगे, बैल और हर मांग लेंगे। और इस बार हम लोग क्या, बछर का मतलब दोस्तों इस बार, बछड़ा नहीं समझ लीजिएगा, इस बार होता है बछर का मतलब। इस बार हम लोग किसी भी प्रकार से क्या करेंगे, चास कर लेंगे, किसानी कर लेंगे। चाहे चार सीझा खाए के आज बांधे तरे खेतवाए और कोदार कर दिया। अब बोलती है कि तुम चार सीझा खा के, चार सीझा का मतलब है ना, चावल को पका दिए हैं, आप खा करके और चल जाइएगा। और बांध के बटे यानी कि बांध के तरफ जो खेत है उसको कोदार कर दीजिएगा, यानी कादो कर दीजिएगा अच्छा से, ताकि रोपनी हो सके। सोहराय बोलता है ठीक है जा है। सोहराय क्या करता है, चला जाता है बोल के ठीक है। सुगिया वही, यानी कि अब उसी दृश्य में क्या आएगी, सुगिया आती है और सुगिया बोलती है, <clears throat> सुगिया कौन, सुगना की पत्नी सुगिया। <clears throat> चल बहिन बड़ी देर भई गेल, आज सुरुक बाप घरी हथुन जे खेत बाटे ना गेलथु। सुगुआ सुगिया बोलती है कि चल बहन बड़ी देर भई गेल, और देखती होगी किसको, सोहराय को, तो बोलती है आज सुरु के बाप घर ही हथुन जे खेत बाटे ना गेलथु, यानी कि आज सुरु के पिताजी घर ही में हैं, क्या खेत तरफ नहीं गए। सुमति बोलती है ना बहन गरीब लोगों के बड़ी चाप है ना, कते साध एक हार गरू किनलो मेंतु एगो गरुआ मोर गेल, खेते पानी लाग गेल, चास कैसे होवत, एहे फिकिरे सुरु के बाप हाय निसार भइल गेल था। यानी कहने का मतलब है कि नहीं बहन गरीब लोग का बड़ा तकलीफ है, कितना पैसा जुटा के मेहनत करके दूगो गरू किने, एक हार और दूगो गरू किने, लेकिन एक गरू क्या हो गया, मर गया। खेते पानी लाग गेल है, यानी कि खेत में पानी भी आ गया है, चास कैसे होगा, एकर फिक्र में, यानी कि खेती कैसे होगा, इसका फिक्र में शुरू के पिताजी क्या है, हताश हो गए हैं। सुगिया बोलती है की करबी बहन, हमरो तो एगो गरू मर गेल, ठीक है कहे गरीबे के ऊपर ही चाप गिरे। यानी सुगिया बोलती है कि का करेगी बहन, हमारा भी तो एगो गरू मर गया, दूगो हम भी लिए थे, एगो बैल हमारा मर गया। तो आप ठीक ही कहते हैं, क्या होता है कि गरीब के ऊपर ही क्या होता है, बिजली गिरता है, चाप गिरता है। ठीक है। सुमति फिर बोलती है, यानी सुमति कौन, सोहराय की पत्नी, बोलती है तोर तो गोतिया भयाद हित भीतर मितर हथु, सोबिन मिल के चसवा उठाए देवथु, हम इनके तो ओहो आस नहीं के सुगिया बहिन। तब सुमति बोलती है कि तुम्हारा तो गोतिया, किससे, सुगिया से, कि तुम्हारा तो गोतिया भाई हित मित्र सब है, है ना, सब मिल के तुम्हारा चसवा उठा देगा, चसवा का मतलब किसानी कर देगा, लेकिन हम लोगों का तो कोई नहीं है, उसका भी आस नहीं है गोतिया भाई का। ठीक है। तो सुगिया बोलती है कि हाँ बहन कोकर गोतिया भयाद एते बेस हवे जे अपन छोड़ के दोसर के उसार कर कर देवथुन, तो काहे न शुरू के बाप के कहे जे हमर घरे के टाक संग मिलके चसवा करबथुन, गरीब गरीबी के सहाय होवे। तब सुगिया देखिए कितना बढ़िया बात कहती है दोस्तों, याद रखिएगा कि हाँ बहन किसका गोतिया नहीं अपना होता है, क्या अपना छोड़ करके वो दूसरा का कर देगा, नहीं, है ना। तुम काहे न शुरू के पिताजी को कहते हो कि हमारे घर का जो एक बैल है और आपके घर का जो एक बैल है, दोनों को मिला करके और इस बार खेती कर ले, गरीब गरीबी का सहायक होता है। सुमति बोलती है सुगिया कांधे खुशी से हाथ रख के, सुमति जो होती है सोहराय की पत्नी, वो सुगिया के कंधे पर खुशी से हाथ रखती है और बोलती है, है ना, कि की बेस बात भइले बहिन, हमर एगो आर तोर एगो गरू, है ना, आजे सांझे हम शुरू के बाप के कहबन तोहू अपन घरे बतवा रखियन, चल बड़ी देर भई गेल। यानी कि बहुत खुश हो जाती है दोनों, बोलते का बात किया तुमने, मेरा भी घर में एगो बैल है, तुम्हारा भी घर में एगो बैल है, आज सांझ को ही हम शुरू के बाप को क्या कहेंगे, कहेंगे पिताजी को और तुम भी अपना घर में ये बात को क्या करना, रखना। अब देखिए दुइयो जन बहराए गेला, यानी दुइयो जन क्या हो जाती है, चली जाती है खेत पर काम करने के लिए, बाहर हो जाती है। अब दृश्य तीन है, देखिए दोस्तों, कांधे एगो टैंगला लेके सुगना आवे है और तनी देर में सुगिया आवे है, यानी कि सुगना अब आता है, कौन, सुगिया का पति एक टैंगला लेके आता है, टांगी, और तनी देर में कौन आती है, सुगिया आती है। बोलती है, सुगिया बोलती है खेते पानी लग गेल है और बिहानी बिहानी कहाँ चल ले, यानी कि खेत में पानी लग गया है और सुबह सुबह आप कहाँ जा रहे हैं। सुगना बोलता है बोन बाटे जाहो, दोनों झाक झूरी आनब, झींगा लत गुलाए झाक देले तियन सला के फिक्र नहीं रहतक, है ना। कि सुगना बोलता है कि बोन बटे जाओ, बोन का मतलब जंगल की तरफ जा रहे हैं, कुछ झूरी उरी चुन चान के लाएंगे, यानी जलावन लाएंगे, और कुछ झींगा वगैरह मिल जाएगा तो उसको भी मार उर के लाएंगे, है ना, सब्जी उब्जी का व्यवस्था हो जाएगा। सुगिया बोलती है हम एगो बात कहे खोजलियो, मतलब कि मैं एक बात कहना चाहती थी। सुगना बोलता है की बात, क्या बात है। तो सुगिया बोलती है शुरू घर एक एगो गरुआ मोर गेल, हमनी को एगो गरुआ मोर गेल, काहे ना दुइयो जन मिल के ई बछर चसवा करा है। यानी कि शुरू के घर में भी एक बाछा मर गया, बैल मर गया, और हम लोग के घर में भी एक बैल मर गया, तो क्यों ना इस बार दोनों मिल करके चासा करते हैं। चासा का मतलब दोनों मिल करके हम लोग किसानी करते हैं। सुगना बोलता है, थोड़ा सा सोच के सुगना बोलता है तो तो ठीक कहे, मेंतुक सोहराय दा तैयार होवत तबे तो, यानी कि तुम तो ठीक कहती है, लेकिन सोहराय दा, मेंतुक का मतलब लेकिन, लेकिन सोहराय दा तैयार होगा तब तो सोहराय आवा है। अब उसी दृश्य में क्या होता है, सोहराय आता है। सुगना जोहार भाई तोरे ठिन आए हिलियो, <clears throat> यानी कि सुगना जोहार यानी कि प्रणाम पाती करता और बोलता है कि तोर ठिन आओ हियो, यानी कि तुम्हारे पास ही आ रहे थे। सुगना जोहार दादा आओ, एखन हम तोरे बात कर रहली। सुगना बोलता है कि जोहार दादा, यानी प्रणाम करता है और उसके बाद बोलता है कि अभी हम लोग आप ही के बारे में बात कर रहे थे। सुगना सोहराय बोलता है देख भाई हमार एगो गरू है जेटा बावें दाहिने जंदे जोर भी तने चलिए बेचारा, और तोर एगो बरद हो, काहे ना हमन मिल के मिस के दुइयो जने की बछड़े के चसवा उठाई लेब, है नी। कहने का मतलब है सोहराय बोलता है कि देख भाई हमार एगो गरू है, बायां दाहिना जने बांध देगा, इतना मजबूत है कि सब तरफ चलेगा, और तुम्हारे पास एक गरू है, है ना, क्यों ना इस बार हम लोग दोनों मिल करके और चासा करते हैं और मतलब कि किसानी करते हैं। सुगना बोलता है हमू तो यही बात करे खोजलियो दादा, मैं भी तो यही बात करने खोज रहा था, लोके खुशामदी करे से ईटा बेस रहतक, बिहानी हमें हार गरू लेके तोर बांध हेटेक खेतवा आए जीवो। यानी सुगना बोलता है कि मैं भी तो यही बात करने खोज रहा था भाई, है ना, ज़्यादा लोग को खुशामद करने से ये बढ़िया रहेगा, सुबह सुबह हम गरू बांध लेकर के और आपके पास क्या आ जाएंगे, आपके खेत के पास आ जाएंगे। सोहराय बोलता है नाय सुगना आगू तोर खेते मेर देबै, नहीं तो हियाँ के लोग कहतुन कि मंझिया के भुलाए के आगू अपने खेतवन जोताई ले ले। यानी कि कहने का मतलब है सोहराय बोलता है कि नहीं नहीं पहले तेरा खेत जोत देंगे, नहीं तो गांव का लोग कहेगा कि देखो सोहराय अपना दिमाग लगाया, है ना, मतलब कि सुगना अपना दिमाग लगाया और <clears throat> सोहराय बेसिकली सोहराय अपना दिमाग लगाया और पहले अपना खेत जोतवा लिया। तो सुगना बोलता है नाय दादा नाय, आगू तोरे खेत नापते, हमें ककरो बात कान नहीं देबै कि कैसन लोग हमें शोभे जानिए, दुखे के समय केव नाय, है ना। सुगना बोलता है, सुगना बोलता है दोस्तों कि नहीं दादा नहीं, पहले तुम्हारा ही खेत को हम लोग क्या कर देंगे, पार घाट लगा देंगे यानी जोत देंगे, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम किसी का बात पर कोई कान नहीं देंगे, दुख का समय में कोई नहीं है हमारा दादा। सुगिया बोलती है हमें सुमति के दीदी के संगे आइजे आटी कुरबे जाहो, है ना। कि सुगिया बोलती है कि हम सुमति दीदी के साथ आज, आज ही क्या करेंगे, आटी को बनाने जाएंगे। आटी वही बिहन जो रोपता है, मोरी जो रोपता है दोस्तों, उसका बाद। सोहराय बोलता है तबे सुगना हमू जाहूँ राक्सा सिकल तनी ठीक करे होवत, आज मन तनी हलुक भेल और देरी कर ले ना चलता। यानी सोहराय बोलता है कि हम भी जाते हैं राक्सा सिकल। देखिए दोस्तों राक्सा सिकल किसको कहते हैं, जिसमें मोरी बांध के लाता है ना दोस्तों, है ना, उसको राक्सा सिकल कहते हैं। और बोलता है कि ठीक करबो और आज मेरा मन बहुत हल्का हुआ, अब देरी करने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो सुगना बोलता है हकाए के ठीक है दादा हमें बिहानी आ जेबो, एकदम पूरा पुरजोर आवाज़ से, हकाए के मतलब पुरजोर आवाज़ से बोलता है ठीक है दादा जो हम बिहानी आ जेबो, यानी कि हम सुबह सुबह आ जाएंगे। अब दृश्य चार यानी चौथा दृश्य आता है। हंसी मुँहे सोहराय और सुमति आवहत, यानी हंसते हंसते सोहराय और सुमति क्या होता है, आता है। सोहराय बोलता है शुरू कुमार ई बछड़े चास तो भइए गेल, अबरी तनी जतन कर ले छः मासे के खर्चा बहराए जीतक। यानी कहते का कहता है कि शुरू का मम्मी इस साल तो क्या हो गया, किसानी तो हो गया, अब थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे कि थोड़ा सा पैसा बचाएंगे छः माह तक और एक गरू क्या कर लेंगे, खरीद लेंगे। सुमति बोलती है ठीक है कहला, मैंने हमर मने एगो और बात आइल है, है ना। सुमति बोलती है कि ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन हमारे मन में एक और बात आया है, है ना। तो बोलती है, तब सोहराय बोलता है अबरी की का बात कहबे सुमति, आज जे कहबे सब सुनबो, तो ना भेले ई बछड़े के चासा करट असंभव असंभव भेले। यानी कि सोहराय बड़ी खुशी में बोलता है कि क्या कहना चाहती है, अब जो कहेगी वो सब बात हम सुनेंगे, है ना। तुम्हारे नहीं होते हुए इस साल का चासा यानी कि इस साल का खेती नहीं हो पाता। सुमति हंसी मुंह बोलती है, यानी हंसते हुए बोलती है काहे ना तो है सुगना के संगे फूल पतई लेहा, दुखे के समय में जे काम आवे ओहे अपन हित मित्र। यानी कि काहे ना तुम सुगना के साथ में क्या करते हो, सहिया जुड़ा लेते हैं आप, और जो दुख के समय में काम आता है वही तो हमारा सहिया होता है, वही तो हमारा हित मित्र होता है, है ना। देखिए दोस्तों आदिवासी समाज में जो है वो सहिया जो पद्धति है वो बहुत चलता है झारखंड में, आप समझिएगा, ठीक है। कहा जाता है कि गोतिया छूटता है सहिया नहीं छूटता है, आप समझिएगा इस बात को, ठीक है। तो सोहराय बोलता है कि सुमति तो हमारे मने के बात लूट ले ले, मैंने तो सुगना माना तबे तो। सुमति को बोलता है कि तुम मेरा मन का बात लूट ली, लेकिन सुगना मानेगा तब तो, ठीक है। तो सुमति गुड़ चिरा और फूल एक माला लेके आवही, सोहराय और सुगना एक दूसर के माला माला पिधाए के गुड़ चीरा खियावत है। यानी सुमति क्या करती है, गुड़ और चूड़ा, गुड़ और चूड़ा लेके आती है और एक फूल का, दो फूल का माला लेके आती है। और सुगना और सोहराय एक दूसरे को फूल का माला पहनाते हैं और गुड़ और चीरा के खिलाते हैं। चीरा का मतलब चूड़ा दोस्तों, खिलाते हैं और दोनों एक दूसरे का क्या हो जाते हैं, फूल हो जाते हैं, यानी कि परम मित्र हो जाते हैं, समझिएगा, है ना। बूचा बोलता है, बूचा आता है यहाँ पर, बूचा समझ गया कि अब हमारा दाल नहीं गलेगा, अब हमको ज़मीन नहीं मिलेगा, तो सोचता है क्यों नहीं इन लोग से मित्रता कर लें। तो बूचा बोलता है आज से तो हिंदू यो झन फूल भई गेले, सुखे दुखे एक दूसर के संगे दिया, दुइयो घर एक मिलन अमर हवे अमर हवे। यानी आज से तुम लोग दोनों क्या हो गया, सहिया हो गया, फूल हो गया, है ना। सुख दुख में एक दूसरे का साथ देना, दुइयो घर के मिलन अमर हवे अमर हवे, यानी दोनों के घर के मिलने के उपलक्ष्य में अमर हो अमर हो, ठीक है। सुगिया बोलती है फूलिन ई बछर करम परवे तो हिन हमर घर आइया, हम इन दुइयो झन संगे करम नाचब। सुगिया बोलती है अपनी फूलिन को, फूलिन का मतलब यानी कि सुगिया किसको बोलेगी, तो सुगिया सुमति को बोलती है कि फूलिन इस इस बार आप करम में हमारे घर आइएगा, यानी कर्मा पूजा में हम लोग दोनों एकदम संगे संगे करम नाचब। करम नाचब का मतलब झूमर खेलता है, तो संग संग करम नाचेंगे और बहुत मजा आएगा। सुगना बोलता है बड़ी दिन से मांदर छुले नखो, ई बेर आखरा में झूमर नाचब की फूल की फूल, है ना। सुगना बोलता है कि बहुत दिन से मांदर नहीं छुए, जो बजाता है डिडिक डिडिक, है ना। इस बेर अखरा में, अखरा आप जानते हैं दोस्तों, अखरा नाच गाना का स्थल और पंचायती स्थल होता है आदिवासियों का, आप समझते हैं, है ना। खूब झूमर नाचब की फूल, यानी सोहराय को देख करके बोलता है की फूल, फूल का मतलब की संगी, नाचब की ना, तो बोला हाँ। सोहराय भी बोलता है हाँ फूल, बड़े दिन से झूमर खेलल नखो, ई बार झिका झोर झूमर खेलब। हाँ, इस बहुत दिन से झूमर नहीं खेले हैं, इस बार झिका झोर यानी खूब झूमर खेलेंगे। सुरु कुमार चाड़े बियारी बनाओ, फूल फूलिन खाए के जीता चला फूल। यानी कहने का मतलब है कि देखो सुरु कुमार, यानी कि सुरु कुमार मतलब किसको बोल रहा है, सोहराय बोल रहा है सुमति को कि सुरु कुमार चाड़े बियारी बनाओ। चाड़े का मतलब जल्दी, पहले भी बताया मैंने, और बियारी का मतलब होता है रात का खाना। चाड़े बियारी बनाओ, फूल फूलिन खाए के जेते, यानी कि सुगना और सुगिया खा के जाएंगे जो फूल फूलिन के बने थे। चला फूल, यानी कि चला फूल का मतलब चलिए फूल हम लोग बाहर बैठते हैं, है ना। सोमिन खुशी मने जाहत और मांदर के साड़ा सुना है पर्दा गिर है, यानी कि कहने का मतलब सभी खुशी खुशी जाता है और मांदर बजता है और उसके बाद पर्दा गिर जाता है और इस प्रकार से ये एकांकी समाप्त होता है। आशा करते हैं दोस्तों कि आपको ये दूसरा जो चैप्टर है हमारे दू डायर जिरहुल फूल का फूल एकांकी का, वो बहुत बेहतरीन पसंद आया होगा। और अगर पसंद आए दोस्तों तो कृपा करके आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने भाई का समर्थन करें, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, दुआ में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। DeepakGsAcademy के तरफ से बहुत बहुत प्यार आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।